यहां पर कौन साब के लिए बढ़िया रहेगा क्या डिसाइडवान्टेजिस है क्या फाइदा होता है यहां पर सबसे पहले बात करने वाला है और अगर आपको यहां पर सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करूं उससे पहले मैं आप से कोशन पूछना चाहँ हो कि यहां पर जो रियल्मी 3 प्रो है जो की ओवर एक बहुत अच्छा स्मार्टफोन प्रूफ होने वाला है यहां पर सबी लोगों को पता ही है यहां पर उसकी स्पेसिफिकेशन सब लिग हो चुकी है तो आपको क्या लगा मतलब माइक्रो यूस्ब पोर्ट जैसे आपको पता चला तो क्या आपके मन में आया क्योंकि मैं अगर अपनी परसनल बात करूं तो मुझे जो है यहां पर होड़ी सी डिसपोइंटमेंट हुई यहां पर माइक्रो यूस्ब पोर्ट से आपकी क्या राय है इस बारे में मुझे नीचे बचाएगा जरूर कमेंट सेक्शन में बचाईएगा नहीं बताईएगा कमेंट सेक्शन में ओक तो तो तीखी अब यहां पर बढ़ते हैं यू यूएसबी टेक्नोलजी है उसका बेसिकली मतलब क्या मतलब किस वज़े से बनाएगी तो यह था इस वज़े से कि सिंगल केबल में हम डेटा भी ट्रांसफर कर सकें और साथ ही साथ चार्ज भी ट्रांसफर कर सकेंगा जैसा कि आप लोग को पता है अपनी केबल से जो रिद्यूस किया गया और इसकी ज़रुद इसलीई पड़ी क्योंकि हैं पर डिफरेंट बॉडर और गसे चीज 어렵 a इसय कार्णा अब एक केबल आख खरीदी है उससे अब अपने स्मार्टफोन को अल्मोस हर चीज से कर सकते हैं यहां पर USB A, USB B और USB C आपको देखने को मिलती है USB A जो है वो सिंप्ली एक रेक्टेंगुलर शेप वाली जो आपको देखने को मिलती है USB Pen Drives वगेरा में उसे कहते हैं USB B होता है Micro USB जो कि आप Most of the Smartphone में आज कल देखते हैं और USB C पोर्ट जो है वो भी आपको पता ही है कैसा होता कुछ इस तरीका है आपको देखने को मिलता है यहां पर डिफरेंस इन तीनों में क्या है इस बारे में बात करते हैं USB A port जो तो बेसिकली एक सिंपल पोर्ट है उसमें कोई डिफरेंस नहीं है यहां पर USB B और USB C यह इनकी जैक में आपको किस तरीके से डिफरेंशेट करेंगे यहां पर USB B पोर्ट जो होता है उसमें एक तरफ जो है आपको हुक्स देखने को मिलते हैं आपको हमेशा देखना पड़ेगा कि आप जो माइक्रो USB पोर्ट में अपनी पिन को सही डग से लगा रहे हैं या नहीं लगा रहे हैं USB C port की बात करते हैं तो यह एक रिवर्सिबल USB होती है और मतलब एक लॉंग थोड़ी सी लंबी होती हो थोड़ी बड़ी भी होती है और इससे पहले USB 1.0 जिसके बाले मैं आपको पता है वो भी एक टेक्नोलोजी है USB 1.0 जो है वो आपको एलाओ करता था 12 मेगा बिट्स पर सेकंड मेगा बिट्स पर सेकंड धान दीजेगा उतनी डेटा स्पीड को ट्रांसफर करने में USB 1.0 जो है आपको फैसिलेटी देता जो कि डेफिनेटली काफी एक अच्छा बड़ा अप्ग्रेट था USB 1.0 से और जो माइक्रो यूस्बी पोर्ट आपको आज के टाम में देखने को मिलते हैं वो यूस्बी 2.0 तक ही सपोर्ट करते हैं वहिगर अब यूस्बी सी पोर्ट की बात करें तो बाकी के बचे हुए जितने भी अब तक आपको USB के स्टैंडर्स देखने को मिलते हैं वो यह USB 3.0 और 3.1 तो फींसे सपोर्ट फीम्हें आपको देखने को मिल जाता है m two point zero की था अब यह बहुत्बाइब देखने को मिल जाता है इन तीनों का सपोर्ट भी आपको देखने को मिल effectively पर सेकंड तक की ट्रांसफर स्पीड प्रोवाइट करा सकता है हाला कि आज के बात करें मुबाइल प्रोसेसर की तो में लेकिन यहां पर बजेट रेंज में अगर आपको USB-C देखने को मिलता है तो यहां पर बहुत ही ज्यादा चांसे है कि आपको USB 2.0 का सबोर्ट ही देखने को मिल रहा हूं और फाइनल नोट 7 परो लेने के बाद मुझे देखने को मिला हूं मैं ऑसे बहुत ज्यादा खुछ भी ऑंठाटाता हूं यहां पर में हिसाफिक बताता हूं कि मुझे अपने फोन को चार्जर से कनेक्ट करने के लिए डेटा केबल को अपने कंप्यूटर से कनेक्ट करने के लिए क्या करना पड़ा फोन को जो पूर्ट है उसमें लगाया लेकिन उसके बाद कनेक्ट नहीं हुआ तो मुझे उपर नीचे उसे हिलाना पड़े क्योंकि यहां पर जो है लूज हो जाता है पोर्ट तो यहां पर obviously एक मतलब प्रॉब्लम आपको देखने को मिलती है और फोन भी अच्छे से चार्ज नहीं होता है डेटा केबल आपको जो है वो चींज करानी पड़ती है अगर वारंटी में तो आप जो है सर्वेस एंटर जाके नहीं आपको आपको अर्येंटेशन में दिया गया स्मार्टफोन में तो यह एक देखने वाली बात होती क्योंकि यहां पर बेना देखें आप जो है इस तरीक से नहीं लगा सकता है काफी चांसे ऐसे भी है कि यहां पर जो है का माइक्र युज बीपोर इस तरह से खराब भी हो करता है किया अपर जो है काफी ज्यदा आपको वियर टीयर देखना पड़ता है काफी मतलब अच्छा एक्प्रिम्स नहीं होताय है स्मूध लगती, Micro USB port, बाकी USB 2.0 जो आपको बेसिकली इस रेंज में देखने को मिलता ही है, टांसफर स्पीड बगरा सेम ही रहती है, लेकिन USB C port अगर हाईयर चीजों में देखने को मिलता है, तो वो एक अच्छी बात होती है, कि यहाँ पर आपको USB 3.1 तक का सपोर्ट देखने को मिल सकता है, साथ ही यहाँ पर USB C में अगर कंपनी चाहे तो audio output उससे दे सकती है, लेकिन USB 2.0 या micro USB के साथ ऐसा कुछ भी नहीं है, तो डेफिनिट्ल यह भी एक कंसिडर करने वाली बात है, लेकिन यह सब चीज़े फ्लैक्षिप वाले स्मार्ट फोन में होती है, बजट रेंज में आपको देखने को नहीं मिलेंगी, आपको अपना चैनल साथ या चैनल में सब्सक्राइब कर लिए, नीचे मिलेगा लाल कर अच्छी देखने को मिलेगी और बस आज की वीडियो में इतना ही था, लाइक, सब्सक्राइब, शेर के में इन सब्सक्राइब कर अपको कोशन है, सजेशन है, या कभी वीडियो टॉप जिससे आप चाहते हैं, अपना ख्याल रखिए,